Okay, first of all good evening all of you. आज का हमारा टॉपिक जो है वो है हमारा सबसे पहले टॉपिक से पहले मैं बात करूंगी आपसे कि हम सब्जेक्ट क्या पढ़ेंगे। सब्जेक्ट हम पढ़ेंगे Education. Education का अर्थ तो आप सभी को पता होता है कि Education का अर्थ होता है शिक्षा, है ना। तो शिक्षा के बारे में हम आज पढ़ेंगे कि शिक्षा होती क्या है, शिक्षा का अर्थ क्या है। तो इसके जो यूनिट वन है उसमें हमें दिया हुआ है अभ्यास के एक क्षेत्र के रूप में शिक्षा, यानी कि ये क्या है, प्रैक्टिस है। Education किससे मिलती है हमें? हमेशा हमेशा प्रैक्टिस से मिलती है ना। अभ्यास के एक क्षेत्र के रूप में इसका एक क्राइटेरिया है कि मतलब कि हम जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतनी हमारी नॉलेज और हमारी Education स्किल्स जो है हमारी डेवलप होती हैं। इसके जो पॉइंट्स हैं, सबसे पहले हमारा प्रस्तावना, उसके बाद है हमारा उद्देश्य, फिर है दार्शनिक, सामाजिक तथा मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों का अभ्यास में रूपांतरण, है ना। इसके बाद है हमारा संवैधानिक प्रावधान, यानी संविधान संविधान के अंतर्गत जो नियम है उसके आधार पर शिक्षा की क्या-क्या नीतियां हैं और तथा नीति निर्माण, है ना। पाठ्यचर्या निर्माण तथा उसका हस्तांतरण, पाठ्यचर्या यानी कि आपका जो सिलेबस है उसका जो सिलेबस है वो आपका कैसे बना और उसका हस्तांतरण किए वो एक जगह से दूसरी जगह कैसे कैसे पहुंचा। पाठ्यचर्या निर्माण इसके अंतर्गत है मूलभूत नींव इसकी, फिर है हमारे पाठ्यचर्या हस्तांतरण के उपागम, है ना। फिर हमें दिया हुआ है सूक्ष्म एवं वृहद स्तर पर शोध। सूक्ष्म यानी कि छोटा और वृहद यानी कि बड़ा, कि छोटे से छोटे और बड़े लेवल पर इस पर क्या-क्या नयापन आया, क्या-क्या शोध हुए, है ना। इसके अंतर्गत आते हैं हमारे सूक्ष्म स्तरीय शोध और आते हैं वृहद स्तरीय शोध। और इसके बाद है हमारा समकालीन शिक्षा प्रणाली में शोध की चुनौतियां, कि उस समय में जो है शिक्षा प्रणाली जो थी, जो Education की जो Education लेने का जो तरीका था उसमें क्या-क्या शोध हुए थे और उसके लिए उसके क्या चैलेंजेस थे, क्या क्या चुनौतियां थी। ओके, आगे हम कंटिन्यू करते हैं प्रस्तावना से। प्रस्तावना का अर्थ होता है इंट्रोडक्शन, कि हम किसी भी सब्जेक्ट के बारे में जब हम पढ़ते हैं तो उसका इंट्रोडक्शन सबसे पहले हम लेते हैं कि इसमें है क्या आखिर, है ना। तो प्रस्तावना में हमें सबसे पहले दिया हुआ है कि शिक्षा ज्ञान प्राप्त करने की, नए विचारों की खोज करने की और पूर्व अनुभव यानी कि जो पुराने एक्सपीरियंस है उनका पुनरीक्षण करने की, सीखने की कुशलताओं, मूल्यों, अभिवृत्तियों तथा भविष्य के लिए तैयार करने की प्रक्रिया है। यानी कि शिक्षा क्या है, ज्ञान प्राप्त करने की, नए विचारों की खोज करने की, नए नॉलेज लेने के लिए और नए नए विचारों को उसमें नए नए विचारों की खोज करने के लिए, पूर्व अनुभव का पुनरीक्षण करने के लिए और सीखने की कुशलता, यानी कि किसके अंदर, हर किसी के अंदर क्या होता है कि अपनी अपनी एक एबिलिटी होती है, अपनी अपनी कुशलता होती है। आ, सारे सेम तो नहीं होते, सबके अंदर एक अलग अलग टैलेंट छुपा हुआ होता है। मूल्यों, अभिवृत्तियों तथा भविष्य के लिए तैयार करने की प्रक्रिया है ना, ये पूरी एक ये एक प्रोसेस प्रोसेस इसका ये होता है। शिक्षा किसी भी समाज के भविष्य में बदलने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। क्या करती है? शिक्षा किसी भी समाज के भविष्य को बदलने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इसे सामाजिक गतिशीलता के महत्वपूर्ण कारकों में से एक के रूप में भी देखा जा सकता है। इसे सामाजिक गतिशीलता के महत्वपूर्ण कारकों में, मतलब कि समाज को गतिशीलता किससे मिलती है? Education से मिलती है। अगर लोग एजुकेट नहीं होंगे तो समाज बढ़ेगा कैसे, आगे नहीं बढ़ पाएगा, पुराने विचारों में दबा कुचला रह जाएगा। इसलिए Education का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। परिणाम स्वरूप प्रत्येक देश का लक्ष्य एक अधिक समग्र और समावेशी शिक्षा प्रणाली का निर्माण करता है। यानी यह शिक्षा को एक अभ्यास के रूप में समझना शिक्षा के विविध पहलुओं को सामने लाने की एक प्रक्रिया है। क्या है? शिक्षा को एक अभ्यास के रूप में समझना शिक्षा के विविध पहलुओं को सामने लाने की एक प्रक्रिया है। इस इकाई का उद्देश्य आपको शिक्षा के विचार से अवगत कराना है। क्या है हमारा उद्देश्य? कि इस यूनिट का जो हमारा एम है क्या है कि शिक्षा के विचार से अवगत कराना है। जी, आगे हम पढ़ते हैं। इस इकाई के अध्ययन के पश्चात आप शिक्षा किस प्रकार अन्य विषयों से संबंधित है, शिक्षा क्या है, किस प्रकार अन्य विषयों से भी, से भी संबंधित है, सिर्फ एक एक भाषा के रूप में ही नहीं, हम इसे अलग अलग सब्जेक्ट के साथ भी इसे रीड कर सकते हैं, है ना। शिक्षा किसी भी सब्जेक्ट में ली जा सकती है, Education हम किसी भी लैंग्वेज में इसे पढ़ सकते हैं तथा उनकी एक दूसरे पर अन्य अन्योन्याश्रितता का अन्वेषण कर सकेंगे। शिक्षा के लिए, शिक्षा के विशेष संदर्भ में नीति निर्माण के साथ संवैधानिक प्रावधानों के संबंध को समझ सकेंगे, यानी कि संविधान के अनुसार इसमें किस, इसमें क्या क्या प्रावधान है, क्या क्या नियम है, उसके हिसाब से, है ना। पाठ्यचर्या निर्माण की प्रक्रिया का वर्णन कर सकेंगे तथा पाठ्यचर्या हस्तांतरण में सम्मिलित महत्व पहलुओं को चिन्हांकित। जी, आगे हमें दिया हुआ है पाठ्यचर्या निर्माण की प्रक्रिया का निर्माण वर्णन कर सकेंगे तथा पाठ्यचर्या हस्तांतरण। सबसे पहले हमारे पास है, ये हमारा Education सब्जेक्ट है जिसे हम अभी आज रीड कर रहे हैं। इसमें सबसे पहले हमें यूनिट वन में दिया हुआ है पाठ्यचर्या के परिप्रेक्ष्य। पाठ्यचर्या क्या होता है? हमारा पाठ्यचर्या का अर्थ एक तरीके से सिलेबस होता है, जो पढ़ने योग्य चीज होती है, पढ़ने योग्य बात होती है, उसे हम पाठ्यचर्या के रूप में ले सकते हैं। परिप्रेक्ष्य का अर्थ होता है कि किसी भी वस्तु या किसी भी विषय के बारे में जब हम पढ़ते हैं तो उसके पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरीके की जो हमें रिजल्ट मिलते हैं उसे हम परिप्रेक्ष्य से उसका मतलब ले सकते हैं। इसमें हमारा सबसे पहले संरचना, संरचना के अंतर्गत हमें दिया हुआ है परिचय, फिर है हमारा उद्देश्य। परिचय का अर्थ होता है इंट्रोडक्शन, है ना, कि इसके बारे में हमें सबसे पहले पहले क्या पढ़ने को मिलेगा। इसके बाद है हमारा उद्देश्य, फिर है ज्ञान, शिक्षा की एक शाखा, अनुशासन। ज्ञान क्या है? शिक्षा की एक शाखा है, यानी Education की एक पूरी शाखा है अनुशासन। फिर है इसके विषय जो हमारा दिए हुए हैं ज्ञान, शिक्षा की एक शाखा, जो है अनुशासन, फिर है विषय, शिक्षार्थी और सामाजिक आवश्यकताएं। शिक्षार्थी का अर्थ होता है यानी कि टीचर शिक्षा का जो शिक्षा प्रदान करता है, और सामाजिक आवश्यकताएं यानी कि इसकी जो सामाजिक आवश्यकताएं हैं, जरूरतें हैं समाज की, वो क्या क्या है। शिक्षार्थी की आवश्यकताएं, शिक्षार्थी की आवश्यकताएं क्या क्या होती हैं और सामाजिक आवश्यकताएं ये क्या क्या होती हैं, है ना। तो इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। पाठ्यचर्या के परिप्रेक्ष्य, पाठ्यचर्या के परिप्रेक्ष्य में हमें दिया हुआ है पाठ्यचर्या का ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य, पाठ्यचर्या का दार्शनिक परिप्रेक्ष्य, इतिहास इसका क्या रिलेटेड रिलेशन है, दार्शनिक परिप्रेक्ष्य, समाजशास्त्र यानी कि समाज के शास्त्र से इसका क्या अर्थ है, मनोवैज्ञानिक यानी कि मनोविज्ञान से इसका क्या अर्थ है। अब है हमारा विविध स्तरों पर पाठ्यचर्या। विविध स्तरों पर पाठ्यचर्या कैसे कैसे है, स्थानीय स्तर पर, राज्य स्तर पर और राष्ट्रीय स्तर पर। हर आ, आ, क्या होता है कि एक आ, हर सब्जेक्ट का अपना एक क्राइटेरिया होता है कि एक लिमिट होती है, हम उसे उससे ज्यादा नहीं आगे पढ़, बढ़ के पढ़ सकते हैं, है ना। तो जैसे ऐसे क्या होता है, स्थानीय स्तर पर जो पाठ्यचर्या होती है, एक पर्टिकुलर एक सिलेबस होता है, है ना। राज्य स्तर पर एक भी एक, एक प्रॉपर सिलेबस बनाया गया और राष्ट्रीय स्तर पर भी से पढ़ने का एक पर्टिकुलर सिलेबस बनाया गया है, तो उसे हम पढ़ेंगे। इसके बाद है हमारा परिचय। इंट्रोडक्शन में हमें दिया हुआ है शिक्षा, शिक्षण तथा विद्यालयी शिक्षा के द्वारा व्यक्तियों की दक्षताओं एवं कौशलों और शक्तियों को विकसित करने की प्रक्रिया। शिक्षा क्या है? शिक्षण और विद्यालयी शिक्षा। शिक्षण यानी कि जो हमारा शिक्षण क्या होता है कि एक तरीके से देखा जाए तो शिक्षा प्राप्त करना शिक्षण होता है, तथा अथवा विद्यालयी शिक्षा के द्वारा व्यक्तियों की दक्षताओं यानी कि जो हम स्कूल एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं ना, उसके द्वारा व्यक्तियों की दक्षताओं व्यक्तियों की दक्षताओं एवं कौशलों और शक्तियों को विकसित करने की प्रक्रिया है कि मतलब किसके अंदर क्या टैलेंट है, कौन कितना ग्रोथ कर सकता है, कौन कितना आगे बढ़ सकता है, तो हर किसी की कैपेसिटी और कैपेबिलिटी अलग अलग होती है, तो उसको हमें डेवलप करना है एजुकेशन दे करके। यह विशेष रूप से शिक्षार्थियों को आवश्यक सूचना, कौशल एवं अभिवृत्तियों के निर्माण करने के योग्य बनाकर उन्हें जीवन के लिए तैयार करने की दृष्टि से व्यवस्थित प्रशिक्षण, प्रशिक्षण का अर्थ होता है कि ट्रेनिंग देना, है ना, एवं अनुदेशन है। सामान्यतः हम शिक्षा को शिक्षा के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए जिस उपकरण का प्रयोग करते हैं वह पाठ्यचर्या है। मतलब कि हम हमने देखा है कि हमने देखा है कि फर्स्ट क्लास का, सेकंड क्लास का, थर्ड क्लास का पर्टिकुलर क्लासेस के हिसाब से एक सिलेबस तैयार किया हुआ है, है ना। तो उस सिलेबस को हम पाठ्यचर्या कह सकते हैं कि अब हर किसी का ब्रेन इतना तो डेवलप नहीं होता कि वो फर्स्ट क्लास में फिफ्थ क्लास का सिलेबस पढ़ ले, तो पर्टिकुलर एक क्राइटेरिया बनाया हुआ है सिलेबस का भी, तो उसे हम इससे समझ सकते हैं, है ना। तो एक तरीके से हमारे पास ये उपकरण है जो हमारी बुक्स होती हैं वो हमारी यही होती है। पाठ्यचर्या का संबंध उन चयनित और संगठित विषय वस्तु एवं अधिगम अनुभवों की संपूर्ण सूची से है, जिनका मतलब शिक्षार्थियों को स्वयं के ज्ञान, कौशलों एवं अभिवृत्तियों के निर्माण में सहायता करना है। क्या करना है? अधिगम अनुभवों की संपूर्ण सूची से है, जिसका मतलब शिक्षार्थियों को स्वयं के ज्ञान, मतलब कि उनका जो स्वयं का ज्ञान है, जो उनकी बुक्स में दिया हुआ है है ना, कौशलों एवं अभिवृत्तियों के निर्माण से में सहायता करना है। पाठ्यचर्या एक कोर्स के अध्ययन के लिए विषय वस्तु की विशिष्टता है है ना। पाठ्यचर्या क्या है? बिना समुचित अध्ययन एवं सोच विचार के आकस्मिक तैयार की गई कोई वस्तु नहीं है, मतलब कि क्या इसे यूँ ही नहीं बनाया गया है। इसका अपना सैद्धांतिक आधार है, एक तरीका है जो पाठ्यचर्या संबंधी लक्ष्यों, विषय वस्तु एवं विधियों के चयन में मार्गदर्शन करता है। क्या करता है? एक तरीके से हमें डेडिकेट करता है कि हम, हम हमने जो जो पढ़ा हमें समझ में आ रहा है, है ना। हमारा क्या है कि मतलब जैसे आप लोगों ने देखा हो कि आपके फर्स्ट सेमेस्टर में, सेकंड सेमेस्टर में अलग अलग सिलेबस होता है, तो उससे आप इसको समझ सकते हैं। जो पाठ्यचर्या संबंधी लक्ष्यों, विषय वस्तु एवं विधियों के चयन में मार्गदर्शन करता है। यह सैद्धांतिक आधार अथवा इसकी बुनियाद दर्शन, समाजशास्त्र, मनोविज्ञान के साथ साथ शिक्षा के इतिहास जैसी शिक्षा की शाखाओं पर आधारित है। क्या है यह सैद्धांतिक आधार अथवा इसकी बुनियाद दर्शन, समाजशास्त्र, मनोविज्ञान के साथ साथ शिक्षा के इतिहास जैसी शिक्षा की शाखाओं पर आधारित है। शिक्षा के शिक्षार्थी के रूप में आपसे पाठ्यचर्या और उसके परिप्रेक्ष्यों से संबंधित अनेक पहलुओं को जानने की अपेक्षा की जाती है। क्या की जाती है? शिक्षा के शिक्षार्थी के रूप में, मतलब कि शिक्षार्थी कौन होता है? जो शिक्षा ग्रहण करता है। शिक्षा के शिक्षार्थी के रूप में आपसे पाठ्यचर्या और इसके परिप्रेक्ष्यों से संबंधित अनेक पहलुओं को जानने की अपेक्षा की जाती है। यानी कि आपके अंदर जो क्यूरियोसिटी होती है उसे जगाना होता है एक तरीके से, आपकी आपको क्या क्या समझ आया, इसके बारे में आप क्या और क्या क्या जानना चाहते हैं, है ना।